स्वागत है आप सभी का स्कोप 360 चैनल पर मैं हूँ सियो कुमार यादो इस वीडियो में हम AU Intense Exam 2021 की प्रप्रेशन में BSC Math का Part 3 समझाने जा रहे हैं आज का हमारा जो Part होगा वह लगुगणक का होगा इसमें लवगड़क चैप्टर के Important Question आपको करा दिये जाएंगे और ऐसे ही Question आपको Inters Exam में हल करने हैं क्योंकि ऐसे ही Question वहाँ पर पूछे जाएंगे तो जो भी प्रस्न है आए इनको जल्दी से देखते हैं वीडियो को आप Like से ज़दा Share पर ध्यान दिया किजिए क्योंकि Share हमारे लिए बहुत महत्तुर रखता है तो चलिए अब वीडियो को सुरू करते हैं आप सभी के सामने यहाँ पर पहला प्रस्न आ चुका है जिसमें लिखा है Log 0.0000001 का मान क्या होगा माइनस 4, 0, माइनस 6, 1 तो देखे इस तरह का जब भी कोस्टन आए इस तरह का 00 करके तो आप इसको 10 की घात में कनवर्ट कर लीज़े तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 अब जसमें लोग बाश 6 आँके इसका महला 10 की घात माइनस 6 आएगा और यहां Base 10 पहले से था और आपको पता यदि हम इस 10 को यम मालने और इस 10 को यन मालने तो आपको एक फार्मुला पता होगा लाग यम की घाते यन और इसका फार्मुला होता यन लाग यम मतलब यह चीज पहले आजाएगा और यह यहां पर ही रहेगा माइनस 6 अपनी जगह पर उसी चीज का उसी Base पर लगणक एक हो तो आपको लाग दस बेस दस का मान एक होगा और माइनस 6 में एक का गुड़ा होगा तो आपका कितना जाएगा माइनस 6 यह वाला अप्शन सही होगा यह पहला प्रस्ण था हमारा दूसरा प्रस्ण है लॉग B C बटा A स्क्वाइर प्लस लॉग A C बटा B स्क्वाइर प्लस लॉग A B बटा C स्क्वाइर का मान होगा 0,1,2,4 क्या होगा आएज जल्दी से देखते हैं तो देखे हैं हमने कुश्चन को लिख लिए यहाँ पर अब हम क्या करेंगे देखे एक फर्मॉला होता लाग यम प्लस लॉग यन प्लस लॉग पी जो भी मानना चाहें तो जब भी इस तरह से लग गणक दिये जाए और इसमें प्लस का चिन रहेगा एक बार लाग लिखकर इन सभी का गुड़ा करेंगे देखे एक बार हमने लाग लिखकर इन सभी का क्या कर दिया गुड़ा कर दिया दो बार है तो दो बार तीन बार है तो तीन बार चार बार है तो चार बार तो गुड़ा करिए देखे एक का गुड़ा ए में होगा A square, B का गुड़ा B में होगा B square, C का गुड़ा C में होगा C square, और नीचे A square, B square, C square पहले स्था, ये cancel होजाएगा A का आएगा, और lag 1 की value याद रखी कितना होता, 0 कभी-कभी direct lag 1 की value पूछ लेता है तो lag 1 की value 0, इसलिए इस प्रस्न का answer क्या होजाएगा, 0 I hope कि आपको यह प्रस्न भी अच्छे से समझ में आ चुका है अब हमारा जो तीसरा प्रस्न है इसमें लिखा यदि lag A base 2 बराबर 4 minus lag 4 base 2, तो A का मान क्या होगा, 1, 2, 3, 4 में से क्या होगा हमने लिख लिया है, यहाँ प्रस्न एक बार फिर से, lag वाला यहाँ portion और यहाँ portion है, इस lag वाले portion को lag वाले की तरफ ले जाएंगे, तो यहाँ पर यह पहले से था, यह minus में इदर आया है, तो plus में इदर आपको क्या बचेगा, 4 अब मैंने बोला कि जब lag ऐसे लिखा रहे प्लस का चिनना है, तो इनका इनका अपस में गुड़ा हो जाएगा, अब बेस वतना ही लिखा जाएगा, तो बेस दो लिखकर हमने एक उड़ते क्या लिख दिया, 4 और इदर 4 पहले से ही था, अब देखिए, आपको एक चीज यहाँ पर बता रहा हूँ, lag यम बेस ए बराबर यन, अगर ऐसा लिखा है, तो इसे घातां के रूपे कैसे लिखेंगे, ए की पावर एन बराबर यम, मनलब इसके बराबर इसकी यह घात बन जाएगी, ऐसे यहाँ पर हमने इसके बराबर दो की घात क्या लगा दिया, 4, तो 4 ए बराबर आपको यहाँ परस्ण भी अच्छे से समझ में आ गया है, नबनेश्ट, lag दो बराबर हमारा लिखा है, 0.30103, तो lag दो सो बराबर क्यों सनमार, क्या होगा इसकी वैलू, तो lag दो सो को हम लिखेंगे, 100 गुरते दो, कोई दिक्कर नहीं, अब जैसे यहाँ पर हमने बताया कि अगर बीच में प्लस है, तो हम इनको गुडा में कर लेते हैं, अगर गुडा बीच में तो इनको हम अलगलग प्लस में कर लेंगे, फार्मले के साब से, तो lag 100 गुरते दो को हम लिखेंगे, 100 प्लस लाग 2 लाग 6 को हम 10 की घाते 2 लिख सकते हैं लाग अपनी जगर रहेगा और 100 की जगर 10 की घाते 2 लिख देंगे और लाग 2 की जो बैलू है मैं उठा कर पतक दिये हैं ठीक है और उसके बाद अभी यमकी घाते यान वाले फर्मले से यह पहले आ जाएगा तो 2 लाग 10 हो जाए आप सबी को यह प्रस्ण भी अच्छे से समझ में आ चुका है अब चलेंगे हम लोग पांचवा प्रस्ण अगर समझ में आ रहा है तो लाइक और सेर जरूर करें प्लीज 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 चलते हैं नेस्ट वीडियो में आ स्वारी नेस्ट कोशन की ओर ऐसे कोशन को आज तक हमने कलम से हली नहीं किया आम इसको ऐसे ही डारेक्ट हल कर लेते देखो करना क्या है आप दे समझो मैं इसलिए इसका साल्व नहीं लिखा जैसे यहां से स्टार्ट करेंगे ऐसे कोशन को सोला को आप क्या जानते हैं दो की घाते चार तो यहां पर दो रहेगा और चार इसके आगे आज आएगा तो लाग दो बेस दो की वैलू एक तो एक का गुड़ा चार में करेंगे चार अब यह पूरा हड़ गया बना के एक ना चार और चार को क्या लिखेंगे दो की घाते दो तो यह जो घात है वो आगे आ जाएगी और यहाँ पर भी दो बच्चे गा लाग दो बेस दो की बैलू एक होगी और यहाँ पर दो का गुड़ा एक में होगा तो दो तो यहाँ दो और यहाँ दो लाग दो बेस दो की बैलू कितनी होती है एक यहाँ पर आपसन नमबर ड तर आपको दिखा दे रहा हूं देखे 16 को आप लिख सकते हैं अभी इमने बता दो की घाते चार ठीक है अगर यहां दो की घाते चार लिखोगे तो यहां भी लाग है यहां यहां दो है और यहां भी दो रहेगा तो दोनों में यहां पर यहां दो की घाते यहां दो की घाते चार होगा इसका वहला सब कुछ बराबर है ये गाज जो है इस चार वाले के बराबर हो जाएगी एकस प्लस टू बराबर चार तो तू धर जाएगा चार में से घड़ जाए कितना बचेगा टू इस प्रस्न का एंसर कितना आएगा टू देखे साल as it is लिखा 16 को लिखा 2 की घाते 4 अब फिर मने तुलना कर दिया तो X plus 2 बराबर कितना या 4 यह उधर गया घट गया आया आपका उत्तर कितना 2 I hope कि यह प्रस्ण भी आपको समझ में आ चुका है देखे इस तरह के प्रस्ण को आपको आपका IQ लेबल चिक करता है कि आप कितने समझदार है तो देखे यह इसे यम मानेगे तो बेस है यम की घाते यन तो यन पहले आ जाएगा तो भी उधर चला गया और लाग एक का किसी भी बेस पर बैलू 0 होती तो 0 का कुड़ा भी में करोगे तो 0 ही न मिलेगा तो इस प्रस्ण का इंसर कितना होगा 0 तो यह मलब ऐसे ही बता देने वाला प्रस्ण था चलिए अगला देखते हैं 3 log x बेस आट बराबर 2 तो x is equal to question mark ठीक है तो यह आपका यहाँ पर जाएगा x की घाते 3 बेस आट बराबर 2 अब इसको करना क्या है करना कुछ नहीं है इसको मतलब घातां के रूप में लिख देना तो इसकी घात ये बनेगी तो x क्यूब बराबर 8 की घाते 2 तो x क्यूब बराबर 8 का स्कौार 64 तो यहाँ पर जब इदल ले जाएगे तो 64 कवरगमूल निकालेंगे तो 64 कवरगमूल कितना होता 4 तो x की बैलू इस प्रस्ण में 4 आई ऐसे और ही मैट के वीडियोज हमारे चैनल पर उपलब दोंगे इसलिए पूरा देखी वीडियो इसकी इपना करें समझे ऐसे ही प्रस्ण आपके इंटरेंस एक्जाम में आने वाले हैं ठैक्यू सो मत चैहिन वनमातरो